My million dollar business story. आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग एक ऐसी स्टोरी के बारे में बात करने वाले हैं जिसके अंदर मैंने अपने स्कूल से ड्रॉप लिया, एक बिजनेस को स्टार्ट किया, उस बिजनेस के अंदर जो भी चैलेंजेस होते हैं उन चैलेंजेस को वहां पे फेस किया, गालियां सुनी, उसके बाद जाके मैंने internships क्रैक की, जॉब्स क्रैक की, एक सक्सेसफुल software engineer बन पाया। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इस पूरी स्टोरी के बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे I turn from a businessman to a software engineer. आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वाली वीडियो को पूरा एंड तक जरूर से देख के जाना अगर आप लोगों को इस वाली वीडियो से बहुत सारी चीज़ें सीखनी है। एंड बिना देर के चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कुछ मिस्टेक्स के बारे में। अब मैंने अपनी लाइफ के अंदर दो बार ड्रॉप लिया है। एक बार मैंने टेंथ क्लास के अंदर ड्रॉप लिया था एंड एक बार मैंने ट्वेल्थ क्लास के अंदर ड्रॉप अभी लिया है। एंड इन दोनों केसेस के अंदर जो मेरी सिचुएशन थी ना वो बिल्कुल ही डिफरेंट थी। पहले केस के अंदर मेरे को कुछ नहीं आता था, लिटरली मेरे को कुछ नहीं आता था। मेरे को बेसिकली सिर्फ H T M L, C S S, JavaScript और पाइथन आते थे। उसके बेसिस पे मैंने ड्रॉप ले लिया था कि अब मैं स्किल सीखूंगा, अब मैं बिजनेस खड़ा करूंगा, अब अगला इलॉन मस्क मैं ही बनूंगा। ये सारी चीज़ें सोच के मैंने एक ड्रॉप ले लिया था। मैंने बहुत ज़्यादा मुश्किल से अपने पेरेंट्स को कन्विंस किया था। ऑब्वियसली कभी भी आप लोगों के पेरेंट्स नहीं मानेंगे, पर मैंने कैसे ना कैसे उनको कन्विंस करके टेंथ के बाद एक ईयर ड्रॉप लिया था। अब वो पूरा का पूरा वन ईयर ड्यूरेशन वाला ड्रॉप नहीं था, उसके बारे में भी हम लोग आगे बात करेंगे, लेकिन मैंने वहां पे ड्रॉप ले लिया था। अब वो ड्रॉप मैंने क्यों लिया था, सबसे पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। मेरे को ये था कि बिजनेसेस आज के टाइम में बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं। मेरे को लगा था कि बिजनेसेस के थ्रू ही आगे की दुनिया चलने वाली है। तो मैं क्या करता हूँ, अभी जो स्कूल के अंदर मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है ना, उसके अलावा मैं यहाँ पे बिजनेस करना शुरू करता हूँ। मैंने क्या किया, मैंने छोटा सा एक बिजनेस यहाँ पे शुरू कर दिया। अब उस बिजनेस के बारे में मैं नाम नहीं रिवील करूँगा, कुछ भी चीज़ें मैं यहाँ पे रिवील नहीं करने वाला हूँ, तो उस चीज़ के बारे में मत सोचना। लेकिन यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ था उस बिजनेस के अंदर, ये चीज़ें मैं आप लोगों के साथ ज़रूर से शेयर करूंगा। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कंपनी खड़ी की। अब वो कंपनी नहीं कहोगे आप लोग उस चीज़ को, मैंने एक वेबसाइट बनाई वर्डप्रेस के थ्रू। मेरे को H T M L, C S S, JavaScript आता था, लेकिन मेरे को बैकएंड के बारे में बिल्कुल भी नहीं आता था। तभी मैंने वहाँ पे वर्डप्रेस के थ्रू एक वेबसाइट बनाई। अब वो एक बिल्कुल ही बेसिक सी वेबसाइट थी। उस वेबसाइट के अंदर ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं कर सकते थे आप। वो बेसिकली एक ई कॉमर्स की वेबसाइट थी जिसके अंदर आप लोग अपनी जो भी प्रोडक्ट्स थे ना उसकी शॉपिंग कर सकते थे एंड थर्टी मिनट डिलीवरी मैं प्रोवाइड करूँगा आप लोगों को। अब ये चीज़ें जो मैंने सोची हैं, जो मैंने आप लोगों को बताई हैं, ये सारी की सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा ईजी नहीं थी। जब आप लोग बिजनेस के अंदर कूदते हो ना, तब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मुश्किल लगती हैं। अब मेरे को बिजनेस के बारे में तो कुछ पता ही नहीं था, मेरे को तो बस ये था कि अगला इलॉन मस्क तो मैं ही बनूंगा। तो मैंने भी वहाँ पे जोश जोश के अंदर शुरू तो कर दिया। मेरे पास उस वक्त जितने भी पैसे थे ना, जितने भी दो हज़ार तीन हज़ार रुपये मैंने इकट्ठे कर रखे थे, जो भी रिश्तेदार दे के जाते थे घर पे, उनके जो भी पैसे इकट्ठे कर रखे थे ना, उनसे वो बिजनेस शुरू करने की कोशिश की थी बेसिकली। अब उस बिजनेस के अंदर वो चीज़ें बिल्कुल भी सक्सेसफुल नहीं गई। मैंने वेबसाइट बनाई, उसके अंदर जो भी डोमेन नेम की परचेज होती है, आप लोगों की होस्टिंग की परचेज होती है, उसी के अंदर मेरा जो भी बजट था ना वो पूरा का पूरा खत्म हो चुका था। मैंने कैसे ना कैसे करके एक वेबसाइट बनाई, उसके ऊपर प्रोडक्ट्स अपलोड करे। अब वो प्रोडक्ट्स कहाँ से लाने थे वो मेरे लिए सॉर्टेड था, क्योंकि उस वक्त जो था हमारा किराने का काम हुआ करता था, मेरे पापा का किराने का काम हुआ करता था। तो मैंने सोचा था यहाँ से जो भी प्रोडक्ट्स होंगे ना, इनको मैं ऑनलाइन बेचना शुरू करूँगा एंड थर्टी मिनट डिलीवरी के अंदर जिनको भी ग्रोसरीज चाहिए उनको मैं थर्टी मिनट के अंदर ग्रोसरीज डिलीवर करूंगा।
अब ये चीज़ें बिल्कुल भी आसान तो होती नहीं है। अगर आप लोग कुछ भी करने जाओगे स्टार्टिंग में तो बिल्कुल ही फेल होने वाले हो। ये चीज़ तो आज मेरे से लिखवा के लेके चले जाओ। वहाँ पे भी मैं फेल हुआ था, मैंने वेबसाइट बनाई थी, कैसे ना कैसे करके मैंने 200 से 300 रुपये फेसबुक एड्स पे लगाए थे। अब ये बात मैं कह रहा हूँ आप लोगों को टेंथ क्लास के अंदर की। अब टेंथ क्लास के अंदर मैं इतना कैमरा फ्रेंडली नहीं था, मेरे को कैमरे के आगे बोलने से डर लगता था, मेरे को नहीं आता था कैमरे के आगे बोलना। तो इसलिए मैं क्या करता था, वहाँ पे जो भी ग्राफिकल आप लोगों की वीडियोस होती है ना, मैं उनको बनाता था कैनवा के थ्रू एंड वहाँ पे उनके थ्रू एडवर्टीजमेंट्स को रन करता था। अब मैंने 200-300 रुपये वहाँ पे लगाए, मैं बहुत ज़्यादा अमेज्ड रहता था कि यहाँ पे इतने सारे लोग मेरी ऐड को देख रहे हैं। मेरे को हर पल लगता रहता था कि अब ऑर्डर आने वाला है, अब ऑर्डर आने वाला है, अब ऑर्डर आने वाला है, लेकिन कभी भी कोई ऑर्डर नहीं आता था। लेकिन वहाँ पे एक ऑर्डर आया मेरे पास, वहाँ पे एक ऑर्डर आया and I was really hell excited. मेरे पास 10 किलो के आटे की थैली का ऑर्डर आया था। मेरे पास वो एक ऑर्डर आया तो सही, वो एक ऑर्डर मेरे पास आया था, लेकिन जब वो ऑर्डर था ना, उसके अंदर कोई एड्रेस ही नहीं डाला था उस बंदे ने। उस बंदे ने डॉट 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 करके एड्रेस वहाँ पे डाल दिया था, जिसको आप लोग एक फेक ऑर्डर कह सकते हो। वो एक फेक ऑर्डर मेरी वेबसाइट पे आया, मैंने सारा का सारा सामान पैक कर दिया था, लेकिन जब मैं देखने गया कि उसका एड्रेस कहाँ है जहाँ पे मेरे को उसको डिलीवर करना है, वो एड्रेस वहाँ पे नहीं था। तो वहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा निराश हुआ, दोबारा अपने कमरे में आके बैठा एंड वहाँ पे दोबारा से कुछ ना कुछ सोचना शुरू कर दिया। मैं गिव अप नहीं कर रहा था उस वक्त भी, लेकिन फिर क्या हुआ ना, मेरा बजट जो है ख़त्म होना शुरू हो गया। मैं सोच रहा था कि ऐप और अच्छी बनाता हूँ, अब मैं एक ऐप बनाता हूँ, मैंने वेबसाइट अभी तक बना रखी थी, तो मैं सोच रहा था कि अब ऐप भी बनाता हूँ। तो वो चीज़ें बिल्कुल भी वर्कआउट नहीं करती थी। ऑब्वियसली अगर आप लोग अपने प्रोडक्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करोगे ना एंड उसको थोड़ा सा टेस्ट नहीं करोगे मार्केट के अंदर, ऑब्वियसली वो चीज़ कभी भी वर्कआउट नहीं करेगी। मैंने बहुत सारे अलग अलग जो भी लोकल फाउंडर्स थे ना, उनके साथ भी मैंने बात की। लोकल फाउंडर्स तो नहीं कहूँगा, लोकल जो भी दुकानदार थे उनके साथ मैंने बात की। एक कंपनी थी मेरे पास के शहर के अंदर जो कि सक्सेसफुली ऐसे एक बिजनेस को रन कर रही थी, मैंने उनके जो भी फाउंडर्स थे उनके साथ बात की। उन्होंने मेरे को बताया कि आपने ये ऐप कैसे बनाई है, ऐप के बारे में उन्होंने मुझसे पूछा, मैंने भी उनके ऐप के बारे में पूछा, उनसे बिजनेस के बारे में पूछा। मेरे को ये सारी चीज़ें करने में मज़ा तो आ रहा था। मैं फंडिंग के लिए बहुत ज़्यादा घूम रहा था यार, मैं फंडिंग के लिए ना क्या ही घूम रहा था। मेरे को लगता था कि सिर्फ फंडिंग आ जाए उसके बाद बिजनेस तो हम खड़ा कर ही लेंगे। मैं सोचता था कि एक Million डॉलर की फंडिंग मेरे को कोई दे दो, उसके बाद देखेंगे कि आगे करना क्या है। तो मैं फंडिंग के लिए अलग-अलग बंदों को मेल करता रहता था। मैं जो भी सक्सेसफुल बिजनेसमैन को देखता था ना LinkedIn के ऊपर, Instagram के ऊपर, किसी को भी देखता था ना, वहाँ पे उसको मैसेज करना शुरू कर देता था कि मेरे को फंडिंग दे दो, मैं 16 साल का हूँ। उनको इमोशनल करता था, सिंपैथी गेन करता था बेसिकली। फिर भी कोई फंडिंग ऑब्वियसली नहीं देगा अगर आप लोगों के पास एक प्रॉपर बिजनेस प्लान नहीं है, अगर आप लोगों के पास एक प्रॉपर पर्सनैलिटी नहीं है, कोई भी आप लोगों को पैसे नहीं देगा। जब मैंने ये बिजनेस किया ना, उस बिजनेस के अंदर मेरे 5 से 6 महीने निकल गए एंड कुछ भी कॉन्कर नहीं हो रहा था। एट द एंड मेरे पास कोई पैसा नहीं बचा था, मैं कुछ नहीं कर सकता था। मेरे पास सिर्फ एक वेबसाइट थी। अब उस वेबसाइट का मैं सिर में मार लूँ चाहे कुछ कर लूँ, उस वेबसाइट के थ्रू कुछ सेल तो हो नहीं रही थी। तो मैंने क्या किया, मैंने वहाँ से एक थोड़ी सी एक Realisation ली। मैंने देखा कि वहाँ पे अभी मेरा कुछ नहीं चल रहा है। क्यों नहीं चल रहा है? क्योंकि मेरे पास प्रॉपर स्किल्स नहीं है। तो मैंने क्या किया, दोबारा से स्कूल को ज्वाइन किया। मैंने मिड सेशन स्कूल को ज्वाइन किया, लगभग अक्टूबर के अंदर मैंने दोबारा से स्कूल को ज्वाइन किया।
अब जब मैंने दोबारा स्कूल को ज्वाइन किया ना, तब मैंने अपने स्किल्स के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना शुरू कर दिया। वहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी मेरे को थोड़ी थोड़ी webdevelopment आ गई थी। मैं धीरे धीरे साइड बाय साइड ना, हमेशा से मेरी एक आदत रही है कि मैं हमेशा साइड बाय साइड एक स्किल को सीखता रहता हूँ। तो वहाँ पे मैं साइड बाय साइड स्किल को सीख रहा था एंड वहाँ पे धीरे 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 जब मैंने इलेवंथ क्लास के अंदर मैं गया ना, वहाँ पे अक्टूबर के अंदर जब मैं स्कूल को ज्वाइन किया था, दिसंबर के अंदर मेरी इंटर्नशिप लग गई थी। जब मेरी इंटर्नशिप लगी ना, अब मेरे इंटर्नशिप का एज सच कोई पर्सनली प्लान नहीं था। मेरे को ये था कि मैं अप्लाई करके देखता हूँ। मेरे पास बेसिकली एक एडवर्टीजमेंट आई थी कि इंटर्नशाला ऐप होती है कुछ, उसके अंदर आप लोग internships के लिए अप्लाई कर सकते हो। मैंने बेसिकली वैसे ही internships के लिए अप्लाई कर दिया। मैंने सोचा कि क्या ही होगा, मेरे को रिजेक्ट कर देंगे, उससे ज़्यादा तो कुछ करेंगे नहीं। लेकिन I got selected. वहाँ पे मेरे पास एक कंपनी का मैसेज आया, उन्होंने कहा कि हम आपका इंटरव्यू लेना चाहते हैं। अब वो जो इंटरव्यू का टाइम था ना, वो था रात के बारह बजे। मैंने बारह बजे से लेके दो बजे तक उनका जो भी प्रोजेक्ट था ना, वो मैंने कंप्लीट किया है। उसके बाद मैंने उसको सबमिट किया है एंड अगले दिन मेरे को वो इंटर्नशिप का जो भी ऑफर लेटर है ना, वो आया है। ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी ईजी नहीं थी। एंड जो इंटर्नशिप थी ना, वो मेरी स्कूल के साथ साथ ही चल रही थी। उसके बाद मैंने दूसरी इंटर्नशिप भी की। अब आप में से बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि internships के अंदर बहुत ज़्यादा फ्रॉड लोग भी होते हैं। मेरी जो पहली इंटर्नशिप थी ना, जिसकी वजह से मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी, वो एक फ्रॉड थी। मतलब जो वर्स्ट चीज़ मेरे साथ हो सकती थी वो चीज़ मेरे साथ हुई थी। लेकिन कोइंसिडेंटली मैं क्या कर रहा था, जब मैंने वो पहली इंटर्नशिप कर रहा था ना, साथ साथ में मैंने दूसरे इंटर्नशिप भी करनी शुरू कर दी थी, क्योंकि मेरे को थोड़ा सा आइडिया लग गया था कि ये कंपनी जो है मेरे साथ स्कैम कर रही है। जो मेरी पहले वाली कंपनी थी उसको मैंने बस अपने एक्सपीरियंस के अंदर डाल दिया LinkedIn के अंदर। लेकिन एज सच मेरे को उस कंपनी से ना तो कोई गेन्स हुए, ना ही मेरे को उन्होंने कुछ भी इंटर्नशिप का जो भी स्टाइपेंड होता है वो ऑफर किया उन लोगों ने। बट फिर भी जो मेरी दूसरी वाली जो इंटर्नशिप थी ना, उन्होंने मेरे को एक स्टाइपेंड ऑफर किया एंड वो स्टाइपेंड था लगभग साढ़े सात हज़ार रुपये का, लगभग hundred dollars you can say. उस हंड्रेड डॉलर्स के थ्रू मेरे को इतनी जो खुशी मिली है ना, मैंने अपने घर वालों को पार्टी दी, इतनी सारी चीज़ें मैंने करी। एंड उसके बाद भी जो मेरा बिजनेस माइंड था ना, वो टिक नहीं रहा था। तो मैंने क्या सोचा था कि मैं पच्चीस सौ रुपये लगाऊंगा, पच्चीस सौ में कोई भी एक एजेंसी को दूंगा एंड वहाँ पर से एक वेबसाइट बनवाऊंगा खुद के लिए। मैं खुद नहीं बनाऊंगा, मैं एक एजेंसी से बनवाऊंगा। अब जो वो एजेंसी थी ना, वो भी फ्रॉड निकली। <laughs> वो एजेंसी ने भी मेरे पच्चीस सौ रुपये ले लिए। उसके बाद कहते कि हम नहीं बना रहे वेबसाइट, उन्होंने नंबर्स ब्लॉक कर दिए मेरे, सब कुछ कर दिया। मैंने बहुत सारे नंबर से कॉल करने की ट्राई की, कुछ नहीं उन्होंने फ़ोन उठाए। उसके बाद जो मैंने सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ कमाए थे ना, उसके अंदर से भी मेरे जो पच्चीस सौ रुपये थे वो निकल गए। अब ये सारी चीज़ों के थ्रू ना बहुत ज़्यादा डीमोटिवेशन मिलती है, लेकिन मैं अपने पहले हंड्रेड डॉलर्स कमा चुका था। अब पहले हंड्रेड डॉलर्स जब मैंने कमा लिए, उसके बाद मेरे एग्जाम्स आ गए इलेवेंथ के। इलेवेंथ के एग्जाम्स आ गए तो मेरे पेरेंट्स ने कहा कि अब एग्जाम्स के ऊपर फोकस कर। एंड मेरे को भी लगता था कि अब एग्जाम्स के ऊपर फोकस करना चाहिए, अगर थोड़ा सा पास होना है यहाँ पे तो मेरे को एग्जाम्स के ऊपर ऑब्वियसली वहाँ पे फोकस करना पड़ रहा था। तो मैंने क्या किया, मैंने इंटर्नशिप को वहाँ पे छोड़ दिया। मैंने हंड्रेड डॉलर्स कमा लिए थे।
उसके बाद मेरे को लगा कि अब मेरे को करना चाहिए जॉब के लिए अप्लाई। अब मेरे को लगा था कि अब मैंने internships कर लिया, अब मेरे को जॉब के लिए अप्लाई करना चाहिए। तो मैंने क्या किया, जब मेरी इलेवेंथ जो है कंप्लीट हो गई थी ना, एंड ट्वेल्थ की मई के अंदर मैंने क्या किया, कंपनीज के पास अप्लाई करना शुरू किया। अप्रैल के अंदर ही मैंने अप्लाई करना शुरू किया था। जो रिस्पॉन्स आया था ना वो कंपनी का, वो मई के अंदर आया था। तो बेसिकली क्या हुआ, मैंने LinkedIn के ऊपर बहुत सारी कंपनीज के पास अप्लाई करना शुरू कर दिया। मैंने लगभग 200 कंपनीज के पास अप्लाई किया था to get a single response. ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मुश्किल रही थी उस वक्त भी, लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा करके करके मेरे पास वो जॉब का ऑफर लेटर आया। मेरे को इस फील्ड के बारे में कुछ भी नहीं पता था। मैं बेसिकली वहाँ पे जॉब करने गया था, मेरे साथ इतना अच्छा ट्रीटमेंट नहीं होता था वहाँ पे। मैं बेसिकली वहाँ पे जॉब करता था, वहाँ पे एक पार्ट टाइम जॉब ही थी वो। जैसे कि अगर मैं स्कूल जा रहा हूँ, स्कूल से आने के बाद मैं अपने तीन चार घंटे वहाँ पे लगा के वहाँ पे मैं काम कर सकता था एंड उसका मेरे को एक पर्टिकुलर स्टाइपेंड मिलता था। ये सारी चीज़ें एक पार्ट टाइम जॉब के अंदर हो रही होती हैं। अब सपोज करो आप लोग सुबह छः बजे स्कूल के लिए तैयार हो रहे हो एंड आप लोग तीन बजे स्कूल से घर पर वापस आ रहे हो एंड उसके बाद आप लोग डायरेक्टली कंपनी का काम करने के लिए बैठ रहे हो। मेरे लिए ये वाली चीज़ जो है ना बहुत ज़्यादा टायरिंग हो रही थी। मेरे पास कंपनी के मैसेजेस आने शुरू हो जाते थे। जब मैं घर पहुंचता था ना, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मैसेजेस आए होते थे एंड वहाँ पे मेरे को काम के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ें पूछ रहे होते थे वो लोग। अब ये सारी चीज़ें मेरे को भी बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं लगती थी। तो फिर भी मैंने वहाँ पे तीन महीने उस कंपनी के अंदर काम किया। अब जब तीन महीने में उस कंपनी के अंदर काम किया ना, अब मेरे को लगा कि अब टाइम आ चुका है कि अब मेरे को यहाँ से स्कूल से ड्रॉप आउट ले लेना चाहिए। अब मैं उसको ड्रॉप भी नहीं कहूँगा। मैंने सोचा था कि अब मैं ओपन से स्कूल करूँगा, मैं सिर्फ एग्जाम्स देने जाऊँगा, जो कि मैंने अभी अभी दिए हैं रियल लाइफ के अंदर, मैंने अभी अभी एग्जाम्स को दिया है। वहाँ पे मैंने सोचा था कि अब मैं ओपन से एग्जाम्स करूँगा, तो इसलिए मैंने वहाँ पे क्या किया, मैंने स्कूल से ड्रॉप ले लिया एंड वहाँ पे मैंने कंपनी के काम पे फोकस करना शुरू किया। अब जैसे ही मैंने ड्रॉप लिया ना, वैसे ही मेरे पास इस वाली कंपनी का ऑफर आ गया जिसपे मैं अभी काम कर रहा हूँ। एंड इस वाले ऑफर के आने के बाद मैं इतना श्योर हो गया था कि अब मैं जो काम कर रहा हूँ ना वो बहुत ज़्यादा सही लेवल पे कर रहा हूँ। पहले मैं ये सोचता था कि जो software engineer की जॉब है ना वो बहुत ज़्यादा बेकार होती है, लेकिन जैसे जैसे मैंने इन चीज़ों को एक्सप्लोर करना शुरू किया ना, वैसे वैसे ये सारी चीज़ें भी होती गई। अगर आप लोग भी आज अपनी जर्नी के अंदर ट्राई करना शुरू करते हो ना, मैंने अपनी मिस्टेक से सीखा। सबसे पहले मैंने स्कूल को जब ड्रॉप किया था जब मेरे को कुछ नहीं आता था, उसके बाद मैंने स्कूल को जब ड्रॉप किया जब मेरी जॉब लग गई थी। तो आई होप आप लोग इन सारी चीज़ों के थ्रू एक अच्छा लेसन ले सकते हो। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई तो इस वाले वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।